हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी को samajik vigyan का जो पेपर वायरल है इसको आप सभी को बताने वाले हैं। तो आज आप सभी इसको आज सुबह में भी देख के जा सकते हैं, ठीक है। आपको मैक्सिमम सवाल आपको इसी पेपर में से आज के पेपर में आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। देखिए पेपर का कोड एफ सी है, आप सभी को सभी प्रश्न बताने वाले हैं। देखिए यहाँ पे आप सभी का समय न गंवाते हुए चलिए सीधे प्रश्न को आपको हल कराते हैं। आप सभी को सामान्य निर्देश के बारे में आप सभी को कई बार बताया जा चुका है। तो सामान्य निर्देश तो आपको पता होगा, आपको समय कितना घंटा का मिलेगा, समय तीन घंटा पंद्रह मिनट का मिलेगा, आप सभी को ये चीज़ पता है, ठीक है। तो आपका समय न गंवाते हुए सीधे आपको प्रश्न हल कराते हैं। ये पूरा आप निर्देश एक बार देख भी सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखिए आपका प्रारंभ होता है खंड अ, ठीक है। यहाँ पे आपका पहला नंबर का जो सवाल है, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की क्रांति आप सभी को एकदम याद हो गया होगा, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देख लीजिए, जोसेफी मेत्सिनी का संबंध किस देश से था? तो जोसेफी जो मेत्सिनी थे इनका संबंध जो इटली के एकीकरण से संबंधित था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जोसेफी मेत्सिनी का संबंध इटली के एकीकरण से था। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है? तो हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक आप सभी को याद होगा महात्मा गांधी जी। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला, निम्नलिखित में से किसने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? तो देखिए यहाँ पे याद रखिएगा, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व जो किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब ने किया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मानचित्र वाले सवाल भी आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला देख लीजिए, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, किसका कथन है? तो ये देखिए आपका जो कथन है यह है मेटरनिक साहब का। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम होता है, यह है आपका मेटरनिक, ठीक है। अगला प्रश्न आप मिला लीजिए, भारत में संघीय राज्यों की संख्या टोटल कितना है? तो भारत में राज्यों, भारत में संघीय राज्यों की संख्या जो है अट्ठाईस राज्य है वर्तमान समय में। अगला देख लीजिए, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक जो देश है आपका अपना भारत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है। अगला प्रश्न, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं? तो उसमें टोटल बाईस भाषाएं हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत माना जाता है।
तो लोकतंत्र जो होता है उसमें शक्ति का जो स्रोत होता है वो होते हैं आपके जनता। तो इस पर सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे भारत क्या है, एक लोकतंत्र देश है, यहाँ पे जनता के द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रपति सब चुने जाते हैं। तो आप सभी को पता है कि लोकतंत्र देश है, तो यहाँ पे जनता हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस देश का विभाजन धर्म जाति के आधार पर हुआ था? तो ये हुआ था युगोस्लाविया का। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन याद रखिएगा कि धर्म के आधार पर और जाति के आधार पर किस देश का विभाजन हुआ था, तो वो था आपका युगोस्लाविया। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए कि प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो जो प्रति व्यक्ति आय होता है उससे अन्य जो नाम है उसका औसत आय है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न बारह नंबर का कि द्वितीय क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? द्वितीय क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र, और ये याद करके आप जरूर कल आज के पेपर में जाइए। तो देखिए द्वितीय क्षेत्र जो होता है इसके अंतर्गत औद्योगिक क्षेत्र जो आते हैं द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, जबकि कृषि को आप याद रखिएगा प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अगला, सेवाओं को किस क्रियाकलाप क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है? यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो सेवाएं होती है सेवाओं को तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा कि ए वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए चौदह नंबर का, भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार होता है। तो यहाँ पे भारत का जो अधिकांश विदेशी व्यापार किस मार्ग से होता है? तो आप सभी को पता है कि समुद्री मार्गों के द्वारा सबसे अधिक भारत का अधिकांश व्यापार क्या होता है, समुद्री मार्गों के द्वारा होता है। अगला देखिए, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस आपका जो है 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला प्रश्न देखिए आप सोलह नंबर का, इनमें से किस राज्य संघ राज्य क्षेत्र में काली मृदा पाई जाती है? तो इस प्रश्न को तो एकदम याद रखिएगा, महाराष्ट्र हो जाएगा। तो काली मृदा जो पाया जाता है महाराष्ट्र में, साथ में आप याद रख सकते हैं गुजरात में भी पाया जाता है। तो आपको ऑप्शन में महाराष्ट्र मिलेगा चाहे गुजरात मिलेगा। ठीक है, अगला, एजेंडा 21 का संबंध है। तो जो एजेंडा 21 है इसका संबंध जो होता है सतत पोषणीय संसाधनीय विकास से संबंधित है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एजेंडा 21 का संबंध सतत पोषणीय संसाधनीय विकास से संबंधित है। अगला प्रश्न देखिए, ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? तो ग्रीन इंडिया जो मिशन है आपका, ठीक है, यहाँ पे बताना है कि कब प्रारंभ किया गया था। तो ये प्रारंभ किया गया था 2014 में। ग्रीन इंडिया मिशन देखिए याद रखिए कब प्रारंभ किया गया था, 2014 में प्रारंभ किया गया था।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मुख्य रूप से जायद की फसल है? तो यहाँ पे देखिए, जायद की फसल, खरीफ की फसल और रबी की फसल आप जरूर याद रखिएगा। जायद की फसल जो होता है गर्मी के दिनों में बोया जाता है। तो गर्मी के दिनों में आप सभी को पता है खरबूज, तरबूज, नाशपाती, खीरा हुआ, ये सब गर्मी के दिनों में बोया जाता है। इसका सही जवाब तो यहाँ पे हो जाएगा आपका डी। लेकिन इसके साथ में आप रबी की फसल भी याद रखिएगा। रबी की फसल जो होता है ठंडी के दिन में बोया जाता है, जैसे चना हो गया, सरसों हो गया, ठीक है, सरसों याद कर लीजिएगा, साथ में गेहूं याद कर लीजिएगा, मटर याद कीजिएगा, जो ठंडी के मौसम में बोया जाता है, ठीक है, तो क्या कहलाता है रबी की फसल। तो जैसे गेहूं पूछ देगा तो क्या हो जाएगा, रबी की फसल हो जाएगा। चना पूछ देगा रबी की फसल, सरसों, गेहूं, मटर तो रबी की फसल हो जाएगा। जबकि इसके साथ में खरीफ की फसल याद रखिएगा। खरीफ की जो फसल होता है बरसात के मौसम में बोया जाता है, बरसात। और बरसात के मौसम में आप याद कर लीजिए कौन कौन सा, जैसे चावल हो गया, ये किस मौसम में बोया जाता है, ये खरीफ बरसात के मौसम में बोया जाता है, तो ये खरीफ की फसल कहलाता है। जैसे धान पूछता है तो आप किस फसल हो जाता है, खरीफ की फसल। तीसरा आप याद रखिएगा। अगले अग्नेय चट्टानों में पाया जाने वाला खनिज है, तो अग्नेय चट्टान में क्या पाया जाता है, तो ये पाया जाता है आपका जस्ता। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से खंड ब के जितने इंपॉर्टेंट सवाल है आप सभी को बता देते हैं, फिर इसके बाद मानचित्र वाला जो सवाल है आप सभी को बताएंगे। देखिए इक्कीस नंबर का है कि भारतीय अर्थव्यवस्था पर आर्थिक महामंदी के पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए। इसके अलावा वैश्विक आर्थिक महामंदी के कारणों का उल्लेख कीजिए। सत्याग्रह का अर्थ स्पष्ट कीजिए तथा गांधी जी के सत्याग्रह के विचारों की उल्लेख कीजिए। जैसे महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए जो सत्याग्रह थे, जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन या हो गया, ठीक है। इसके साथ में आपको सविनय असहयोग आंदोलन हो गया। ये सब महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन थे। इन आंदोलनों को आप एक बार देख लीजिए। भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारणों का उल्लेख कीजिए। इसके अलावा संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग ने अनेक समस्या पैदा कर दी है, इसके बारे में आपको लिखना रहता है। भारत में वन प्रबंध को कितने भागों में विभाजित किया गया है, इनकी विशेषताओं का वर्णन भी आपको साथ में करना रहता है, ठीक है। अगला देखिए कि आर्थिक गतिविधि से आप क्या समझते हैं, आर्थिक गतिविधियों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। साथ में उपभोक्ता के कुल कितने अधिकार होते हैं, सभी अधिकारों के नाम का उल्लेख करना है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको बता रहे हैं। अगला देख लीजिए, लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, इसे उत्तरदायी, जिम्मेवार एवं वैध शासन क्यों माना जाता है। इसके अलावा दिया है आपका अगला कि लोकतंत्र के समक्ष का चुनौतियां हैं। भारतीय लोकतंत्र के दो प्रमुख चुनौतियों का वर्णन भी साथ में करना रहता है।
अगला है कि इटली का एकीकरण से आप क्या समझते हैं, जर्मनी का एकीकरण कैसे हुआ, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को बता दिए। देखिए यहाँ पे सात सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन देखिए, मृदा अपरदन क्या है, भारत में प्रचलित मृदा अपरदन के प्रमुख प्रकारों को वर्णन कीजिए। तो मृदा अपरदन आप जरूर देख के जाइएगा। अलौह खनिज किन्हें कहते हैं, अलौह खनिजों में किन किन खनिजों को शामिल किया गया है, स्पष्ट करना है। मानव विकास सूचकांक को परिभाषित कीजिए, मानव विकास के घटकों का वर्णन भी साथ में आपको करना है। इसके अलावा भारतीय अर्थव्यवस्था में अधिक रोजगार विकसित करने के माध्यमों को स्पष्ट करना है। तो ये ये थे आपके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप सभी के मानचित्र वाले जो क्वेश्चन है आपको मानचित्र पे भर के बता देते हैं कि आप बोर्ड के एग्जाम में सुबह के पेपर में कैसे भरेंगे। यहाँ पे देखिए आपका एक वह स्थान जहाँ नील की खेती, देखिए यहाँ पे आ गया ना, नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था। तो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था चंपारण में, चंपारण में। और चंपारण है कहाँ पे? बिहार में। देखिए आप मानचित्र पे भरेंगे कैसे, तो बहुत सिंपल सा होता है, आपको मानचित्र पे भर के बताते हैं, ठीक है। ये आप मानचित्र यहाँ पे देख लीजिए, मानचित्र आपको कई भरा है, आप मानचित्र देख रहे होंगे तो आपको अब तक याद हो गया होगा कौन सा राज्य कहाँ पे है। देखिए ये आपका क्या है, ये आपका बिहार, बिहार में यहाँ पे पड़ता है चंपारण, चंपारण। यहाँ क्वेश्चन नंबर डालना होगा तो आपको क्वेश्चन नंबर उनतीस क का फर्स्ट है, तो यहाँ पे उनतीस क का फर्स्ट यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे उनतीस क का फर्स्ट नंबर है, ठीक है, चंपारण भर लीजिएगा। अगला देखिए, वह स्थान जहाँ सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया गया था। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो प्रारंभ किया गया था कहाँ से? डांडी से किया गया था, ठीक है, तो इसे याद रखिएगा। और डांडी आपका है कहाँ पे? तो डांडी आपका पड़ता है, ठीक है, गुजरात में। तो देखिए यह है आपका गुजरात और यहाँ पे पड़ता है आपका डांडी, ठीक है। और यहाँ पे लिख दीजिएगा उनतीस क का सेकेंड नंबर है आपका, और यहाँ पे लिख दीजिए डांडी, ठीक है। ये सब प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं, ठीक है। आप देखते होंगे वीडियो तो अब तक सभी प्रश्न आपको याद हो गया होगा एकदम। वह स्थान जहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, तो पूर्ण स्वराज की मांग जो किया गया था लाहौर से किया गया था। कहाँ से किया था? लाहौर से। अब देखिए मानचित्र में लाहौर कहाँ पे है, तो देखिए ये है आपका पाकिस्तान, पाकिस्तान के यहाँ पे पड़ता है लाहौर, यहाँ पे लिख दीजिएगा लाहौर, लाहौर। उनतीस का कौन सा, उनतीस क का तीसरा नंबर है, ठीक है। इस प्रकार से आप दिखा दीजिएगा। अब देखिए अगला प्रश्न देख लीजिए, वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था? तो अमृतसर में, अमृतसर। अब देखिए अमृतसर कहाँ पे पड़ता है, तो आप सभी को पता होगा कि ये पड़ता है पंजाब में। तो देखिए ये है आपका पंजाब, पंजाब में यहाँ पे पड़ता है अमृतसर, यहाँ पे उनतीस क का चौथा नंबर है और यहाँ पे लिख दीजिएगा अमृतसर, अमृतसर, ठीक है। अब अगला प्रश्न देख लीजिए, वह स्थान जहां दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा किस महीने का पूछ रहा है। जब दिसंबर का पूछेगा तो दिसंबर का कहाँ पे बताएंगे, तो नागपुर बताइएगा। कहाँ पे हुआ था? <clears throat> वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था? नागपुर, आप याद रखिएगा। देखिए आप नागपुर कहाँ पे पड़ता है, तो नागपुर जो पड़ता है महाराष्ट्र में, और नागपुर करीब इस यहाँ पे पड़ता है। देखिए देखिए ये पूरा भाग क्या है आपका, महाराष्ट्र, मतलब महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में पड़ता है नागपुर। उनतीस क का कौन सा है, पांचवा नंबर, यहाँ पे लिख दीजिए नागपुर, ठीक है। तो इस प्रकार से सभी प्रश्नों को आपको भरना रहता है। ये आपके सामने मानचित्र वाले जो सवाल थे आपको इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में भरना पड़ेगा, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्नों को बता देते हैं आप सभी को। देखिए यहाँ पे सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए। देखिए उनतीस का ख है, उनतीस का ख में पहला सवाल, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, तो गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपका उत्तर प्रदेश है या पंजाब? तो चलिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश और पंजाब दोनों दिखा देते हैं। उत्तर प्रदेश, अब उत्तर प्रदेश दिखाइएगा। गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? उत्तर प्रदेश और पंजाब में है, दोनों राज्य हैं, ये जानते रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मानचित्र में, आप दूसरे मानचित्र पे भर के बता देते हैं, एक और मानचित्र पे, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक और मानचित्र है जिस पे आपको भर के बताते हैं। तो देखिए उत्तर प्रदेश आपको दिखाना है, तो कैसे उत्तर प्रदेश दिखाएंगे, तो ये आपका क्या है, उत्तर प्रदेश है, और इसमें दिखाना है, कैसे दिखाएंगे, तो देखिए किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो ये चिन्ह आपको जरूर ध्यान रखना है, जिस चिन्ह के द्वारा कहा होगा उसी चिन्ह के द्वारा दिखाइएगा। ये दिखा दीजिएगा उनतीस ख का फर्स्ट नंबर है, और यहाँ पर उत्तर प्रदेश लिख दीजिएगा, उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप उत्तर प्रदेश यहाँ पे भर दीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आप सभी को तो याद हो गया होगा, कर्नाटक। काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक। और किस चिन्ह के द्वारा देखना है? त्रिभुज के द्वारा। तो देखिए आपका कर्नाटक है कहाँ पे, तो ये है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के नीचे ये है कर्नाटक। यहाँ पे त्रिभुज बना के आप इस तरह दिखा दीजिएगा, ठीक है। और ये कौन से नंबर का है? उनतीस ख सेकेंड नंबर है, और यहाँ पे दिखा दीजिए कर्नाटक, कर्नाटक। तो इस प्रकार से आप भरिएगा। देखिए अगला प्रश्न आप देखिए, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो मूंगफली सबसे ज़्यादा आपका होता है गुजरात में, गुजरात, ठीक है। मानचित्र पे देखिए कैसे भरेंगे, तो ये आपके सामने मानचित्र, मानचित्र में ये पड़ता है आपका गुजरात। गुजरात में मूंगफली दिखाना है, लेकिन किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो एक गोला बनाना है, तो यहाँ पे चलिए बना लेते हैं। यहाँ पे दिखा दीजिएगा मूंगफली उनतीस ख कौन से नंबर का है, तीसरा नंबर ये है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा गुजरात, ठीक है, देख लीजिए ऐसा दिखाना है आप सभी को। अगला देखिए यहाँ पे उत्तर दक्षिण गलियारे का टर्मिनल स्टेशन चिन्ह द्वारा दिखाना है कि उत्तर दक्षिण गलियारा दिखाना है तो उत्तर दक्षिण गलियारा कौन सा दिखाएंगे, श्रीनगर दिखा दीजिएगा, श्रीनगर। ठीक है, श्रीनगर कहाँ पे पड़ता है, तो ये पड़ता है आपका जम्मू कश्मीर में। तो देखिए कैसे दिखाएंगे, इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो ये है आपका मानचित्र, मानचित्र में ये पड़ता है आपका पश्चिम बंग, ये पड़ता है जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में श्रीनगर दिखाना है तो आप श्रीनगर इस तरह दिखा दीजिएगा। ठीक है, ये है आपका उनतीस ख, कौन से नंबर का है, चौथे नंबर का है, और यहाँ पे श्रीनगर दिखा दीजिए, श्रीनगर। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक, उत्पादन वाला राज्य इस वाई चिन्ह के द्वारा दिखाना है तो आप दिखा दीजिएगा मुंबई हाई। क्या है, मुंबई हाई। तो खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो मुंबई हाई। अब मुंबई हाई कहाँ पे दिखाएंगे, तो देखिए यह है आपके सामने मानचित्र। मानचित्र में देखिए यहाँ पे पड़ता है मुंबई हाई। अब किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो वाई चिन्ह के द्वारा। तो यहाँ पे वाई चिन्ह यहाँ पे बना दीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए आप दिखा सकते हैं, यहाँ पे उनतीस ख, उनतीस ख हो गया, और यहाँ पे लास्ट है आपका, यहाँ पे दिखा दिया मुंबई हाई, मुंबई हाई। ठीक है, इस तरह दिखा दीजिएगा। ठीक है, ये था आपके मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न थे, आप सभी को मानचित्र भरने का तरीका बता दिए। इसके अलावा इंपॉर्टेंट कुछ एक आध दो प्रश्न आपको बता देते हैं। जैसे आपको बंदरगाह से संबंधित प्रश्न पूछता है, जैसे विशाखापट्टनम पूछ देता है, तो विशाखापट्टनम देखिए यहाँ पे पड़ता है आंध्र प्रदेश में, यहाँ पे विशाखापट्टनम पड़ता है। ये होता है बंदरगाह, क्या होता है, बंदरगाह। और यहाँ पे विशाखापट्टनम बंदरगाह, ये पूछा है प्रश्न कई बार, इसलिए आप लोगों को बता दे रहे हैं। तो नाम विशाखापट्टनम। इसके अलावा देखिए एक आपका है बंदरगाह मुंबई है, तो मुंबई में बंदरगाह को दिखाना होगा तो यहाँ पे आप मुंबई बंदरगाह दिखा सकते हैं, यानी मुंबई बंदरगाह, ब ई मुंबई बंदरगाह। तो ये जो यहाँ पे दिखा गया तो इसको बाहर दिखा दीजिएगा। देखिए बंदरगाह को ही पत्तन कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो मुंबई बंदरगाह कहेगा या मुंबई मतलब कहेगा एक पत्तन दिखाइए, तो आप इस पत्तन को दिखा सकते हैं, यहाँ यहाँ पे आप पत्तन दिखा सकते हैं। ठीक है, तो ये दो प्रश्न आप साथ में याद रखिएगा। यदि आपसे जो कहता है कि कोई एक बंदरगाह दिखाइए तो आप इस प्रकार से दिखा सकते हैं बंदरगाह को। ठीक है, इसके अलावा एक कोच्चि बंदरगाह है, तो कोच्चि का नाम भी कहेगा तो कोच्चि बंदरगाह को भी आप दिखा दीजिएगा। ठीक है, कोच्चि बंदरगाह। देखिए इस तरह बंदरगाह से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, इसीलिए यहाँ पे आप सभी को बताए हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।